नमस्ते, मैं हूं निखिल और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. आज हम सबसे पहले बात करेंगे sukhdev singh gogamedi के मर्डर की, क्या अपडेट्स आए इसमें और उनके मर्डर की क्या प्लानिंग और कहानी सामने आ रही है, और जानेंगे gangster Lawrence bishnoi के बारे में भी, उसका ग्राफ कैसे इतना चढ़ गया, कैसे प्रेमिका के मर्डर ने उसे मजबूर किया कि वो अपनी पहली गोली चलाए और फिर वो कैसे इतना बड़ा गुंडा बन गया, उसके संगी साथी गुरु कौन है और कैसे वो उत्तर भारत का सबसे बड़ा अपराधी बनकर उभरा है, जेल से कारोबार उसका कैसे चलता है और कौन है वो जो उसके लिए रंगदारी वसूलने के लिए फ़ोन नंबर्स ला ला के देता है लॉरेंस को। सबसे पहले जानिए सुखदेव गोगामेड़ी की हत्या पर ताज़ा अपडेट्स। हम बता दें कि लल्लनटॉप की टीम इस समय राजस्थान में ही है। अभिनव और पंकज ने बात की मारे गए सुखदेव गोगामेड़ी के घर वालों से। सुनिए परिजनों ने क्या कहा।
ये जीत हमारे को बनाए रखनी है। आज तो इन लोगों ने अपने को लिख के लेटर दिया है, लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो ये बहन आपको दोबारा से बुलाएगी और आप लोगों को मेरे साथ आना पड़ेगा, मेरा साथ देना पड़ेगा।
आप लोगों को पहली बार कब पता चला कि ऐसा हो गया है कुछ?
एक्चुअली क्या हुआ कि भाई हम भाई लोग यहीं पर रहते हैं, जयपुर रहते हैं करके, तो भाई साहब का कार्यालय यहीं पर है करके अचानक हमें पता लगा गोलीबारी हुई है। इस तरह से हम पहुँचे तो कहाँ है बताया भाई मेट्रो मास हॉस्पिटल है। हम यहाँ अचानक पहुँचे, पहुँचते ही फिर हमें पता लगा कि भाई ऐसी घटना हो गई करके सब कुछ।
तो ये आपको, आप, आपसे बात होती होगी अपने भाई से आपकी, तो वो कभी बताते थे कि इस तरह का मुझे धमकी मिल रही है, या थ्रेट है, या मुझे डर है इस तरीके से जान से मारने का?
बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप करके। सुखदेव सिंह जी हमें ही नहीं, मैं बता रहा हूँ रिटर्न रूप से भाई हम तो भाई हो गए, एक चर्चा होती है सभी से। इसके अलावा सभी भाई लोग आज खड़े करके, पूरे भारत का भाई आज खड़े करके, सबको पता था, हर मंचों से बोला गया था साहब। आज जो पुलिस इतना सारा उनके साथ पीछे दौड़वा रही है, लोगों को पकड़वा रही है, उस समय सिर्फ दो दे दी थी तो हो सकता है आज हम आपको बाइट यहाँ पर सुखदेव सिंह जी गोगामेड़ी खड़े होकर बाइट दे रहे होते।
आज यानी 7 दिसंबर 2023 को दोपहर 2 बजे के आसपास सुखदेव गोगामेड़ी का अंतिम संस्कार हनुमानगढ़ स्थित उनके पैतृक गांव गोगामेड़ी में कर दिया गया। बता दें कि गोगामेड़ी की हत्या के बाद से राजस्थान में करणी सेना के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। जब रोहित गोदारा नाम के गुंडे ने गोगामेड़ी की हत्या की जिम्मेदारी ली तो करणी सेना ने कहा कि यह हत्या राजपूत प्रतिष्ठा पर हमला है। जब तक हत्यारों को पकड़ा नहीं जाता तब तक वो प्रोटेस्ट चालू रखेंगे और हत्या करने पहुंचे दोनों शूटर रोहित राठौड़ और नितिन फौजी इस बुलेटिन के लिखे जाने तक पुलिस की पकड़ से दूर हैं। और इन सारी खबरों के बीच जब गोगामेड़ी का अंतिम संस्कार हो गया तो क्या माहौल था, सुनिए संवाददाता अभिनव पांडे को।
पहले तो बहुत बड़ा आंदोलन तरीके से खड़ा हुआ, लोगों ने बहुत गुस्सा था, बहुत आक्रोश देखने को मिला जो उनके समर्थक थे, चूँकि वो करणी सेना चलाते थे और इसके अलावा वो चुनाव भी लड़ चुके थे, राजनीतिक व्यक्ति भी थे, आपराधिक पृष्ठभूमि भी उनकी रही, उन पे मुकदमे भी दर्ज थे। तमाम चीज़ों के बीच में जब उनकी हत्या होती है तो एक एजिटेशन हमको देखने को मिलता है।
तमाम आश्वासनों और मनाइश के बाद परिवार उनके अंतिम अंतिम संस्कार के लिए राजी हो जाता है। सुबह के यहाँ सुबह सुबह यहाँ से छः सात बजे के करीब उनके शव को ले जाया जाता है। रास्ते में लोग अंतिम दर्शन के लिए खड़े रहते हैं, जगह जगह पे वहाँ पे माल्यार्पण करते हैं जो उनके समर्थक थे। उसके बाद जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तब उनका पार्थिव शरीर वो गोगामेड़ी गांव हनुमानगढ़ पहुंच चुका है और उसके बाद जब ये हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो अंतिम संस्कार की प्रक्रिया चल रही है। ये हमें वहाँ से जानकारी मिली, हमारे जो वहाँ पे लोग हैं जानने वाले उन्होंने बताया।
हमने 6 दिसंबर के Lallantop Show में इस खबर को विस्तार से डिस्कस किया था। हमने सभी पक्षों की कहानी भी बताई थी। आप उस एपिसोड को देखना चाहें तो आपकी सुविधा के लिए हमने लिंक को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अब बात आती है मर्डर के कारण की। जब रोहित गोदारा ने गोगामेड़ी के मर्डर की जिम्मेदारी ली तो कहा कि उसने बदला लिया है। बदला किस बात का? ये कहानी मर्डर के 24 घंटे बाद खुली। इंडिया टुडे के जयकिशन शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक 3 दिसंबर 2022 को राजस्थान के सीकर में रोहित गोदारा ने राजू ठेहट नाम के गुंडे का मर्डर करवाया। उसके मर्डर के बाद शेखावाटी इलाके में Lawrence bishnoi का गैंग एक्टिव हुआ। बिश्नोई गैंग ने इस इलाके के व्यवसायियों से पैसा लेना शुरू कर दिया, लेकिन इनमें से बहुत सारे बिजनेसमैन sukhdev singh gogamedi के करीबी थे। लिहाजा गोगामेड़ी के छोटे भाई मंजीत पाल सिंह एक्टिव हुए। वो Lawrence bishnoi गैंग की मांग से भड़के बिजनेसमैन के साथ खड़े हुए। इधर रतनगढ़ के एक प्रॉपर्टी डीलर महिपाल सिंह के पास व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया। ये एक वॉइस मैसेज था जो 8 दिसंबर 2022 को भेजा गया था। जब महिपाल सिंह ने मैसेज पर प्ले का आइकन क्लिक किया तो उधर से आवाज आई, मैं रोहित गोदारा हूं, 15 दिसंबर तक 50 लाख रुपए जुटा लो, वरना तुमने सीकर में देखा ही है कि क्या अंजाम होता है। अगर भविष्य में काम करना चाहते हो तो तुमको पैसा देना होगा। महिपाल सिंह ने कोई एक्शन नहीं लिया। फिर 15 दिसंबर के दिन महिपाल सिंह के फोन पर दो बजकर पचास मिनट पर एक फोन आया। फोन उठाने पर दूसरी ओर से आवाज आई, मैं रोहित गोदारा बोल रहा हूं, बस हाँ या ना में जवाब दे दो, हम दोबारा फोन करेंगे नहीं। लेकिन इस समय तक महिपाल सिंह को सुखदेव गोगामेडी और उसके सहयोगी आनंद पाल के गैंग का समर्थन मिल चुका था। आनंद पाल को तो पहले ही राजस्थान पुलिस ने मार गिराया था। अब ये गैंग उसके भाई विक्की सिंह और मंजीत सिंह चला रहे थे। तो इन गैंग का साथ मिलने के बाद महिपाल ने रंगदारी देने से मना कर दिया। मतलब गैंग से धमकी आई है तो उसके प्रोटेक्शन के लिए भी गैंग। और इधर गोगामेड़ी ने खुलेआम लॉरेंस गैंग के खिलाफ आवाजें उठाना शुरू कर दी। वो व्यापारियों को रंगदारी देने से रोकने लगे। इससे Lawrence bishnoi चिढ़ गया। उससे गोगामेड़ी और उनकी करणी सेना के प्रभाव वाले इलाकों में अपनी पकड़ कमजोर होती दिखाई देने लगी। गोगामेड़ी और बिश्नोई के बीच इस तरह अदावत की शुरुआत हुई। लॉरेंस का मकसद अब गोगामेड़ी को सबक सिखाना था। उसने रोहित गोदारा की मदद से पंजाब की भटिंडा जेल में बैठे गुंडे को फोन लगाया।
नाम था इसका संपत नेहरा। उससे कहा कि वो गोगामेडी को सबक सिखाने की तैयारी शुरू कर दे। नेहरा ने हामी भी भर दी, हथियारों का इंतजाम शुरू हुआ। ध्यान रहे कि ये फरवरी 2023 का महीना था और इसकी भनक पंजाब पुलिस को लग गई थी। उन्होंने मार्च महीने में ही राजस्थान पुलिस को अलर्ट किया था कि गोगामेडी की जान को खतरा है, लेकिन राजस्थान पुलिस इस खतरे को भांपने में चूक गई और गोगामेडी की हत्या हो ही गई। अब इस इनपुट पर सुनते हैं इंडिया टुडे की रिपोर्टर कमलजीत संधू को, जो पंजाब और राजस्थान पुलिस के बीच सूचना के गैप पर प्रकाश डाल रही हैं।
इस सब में एक चीज तो सामने आती है, एक तो क्या ये एक फेलियर है खासतौर पे राजस्थान पुलिस का, वो भांप नहीं पाए कि एक हाई वैल्यू टारगेट है और ये उस समय हो सकता है जब सरकारें ट्रांजिशन पीरियड में हैं, जहां पे गन्स जमा हो जाती हैं, जहां पे इनपुट होता है, और क्योंकि सिक्योरिटी का पूरा जो फोकस है वो इलेक्शंस पे होता है और सिक्योरिटी पर होता है, तो इंडिविजुअल पर इतना ध्यान नहीं दे सकते हैं। लेकिन इसी बीच में गैंगस्टर्स नेटवर्क है, और हमने इस तरह देखा है पहले जैसे सिद्धू मूसेवाला है, जैसे ही सिक्योरिटी हटाई गई और उसी टाइम उन्होंने वो टारगेट चूज भी किया, उसको हिट किया। तो यहाँ पर ये भी आ रहा है कि ये उस समय की प्लानिंग नहीं थी, तो यानी ये कुछ नौ दस महीने से प्लानिंग चल रही थी बकायदा, ए के फोर्टी सेवन की तैयारी थी, तो यानी ये एक प्लानिंग फेज काफी समय था और इसमें सिर्फ टाइमिंग चूज करने वाली बात थी और टाइमिंग इन्होंने इलेक्शन टाइम का चुना है। अगर हम बात करें संपत नेहरा की, तो ये अगर इसकी बात करें तो जैसे ये कह रहे हैं कि चूरू राजस्थान से है और छब्बीस साल का है, पांच फुट ग्यारह है और इसने काफी आर्म्स रिलेटेड क्राइम किए हैं, मर्डर है, अटेम्प्ट टू मर्डर है, तो ये मीन्स एक छठा हुआ बदमाश है। साथ ही Lawrence bishnoi गैंग का एक अहम हिस्सा है। खास तौर पे जो हमें हरियाणा पुलिस और पंजाब पुलिस से जानकारी मिली है, क्योंकि ये महेंद्रगढ़ का रहने वाला है, नितिन फौजी जैसे हुआ, तो वहां पे ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई किया जो इनके लिए किलर साबित होंगे, ऐसे लोग जिनके पास पास्ट एंटीसीडेंट नहीं हो, जिनको ट्रैक डाउन करना मुश्किल होगा। और देखिए नितिन फौजी के पास खास तौर पे आर्म्स ट्रेनिंग थी, क्योंकि वो नाइनटीन जाट रेजिमेंट से था, तो वहां पे आ, सेना में वो छुट्टी पे आया दो दिन के लिए, लेकिन दो दिन के अंदर अंदर उसने महेंद्रगढ़ में ही पहला क्राइम किया और उसके दो दिन बाद इस तरह का बड़ा जो कांड है उसने उसने अंजाम दिया। तो ये सारी चीजें एक चीज इंडिकेट करती हैं कि एक जो गैंगस्टर्स हैं ये सोची समझी रंजिश के तहत काम करते हैं, एक अच्छी वेल थॉट आउट कॉन्स्पिरेसी थी, रेकी किया गया, उन्होंने पूरी तरह से देखा कि कब एक टाइमिंग के तहत चूज किया गया कि कब ये इस पूरी घटना को अंजाम देना है। दूसरी चीज, किलर्स को आइडेंटिफाई किया गया कि कौन है जो रडार में, पुलिस के रडार में नहीं होंगे, तो वहां पर इन दो लोगों को चुना गया जिसमें राठौर थे और नितिन फौजी थे। देखिए जो सूत्र हमें बताते हैं ऐसा ही लग रहा है, लेकिन ये जांच का विषय है। ऑफिशियल रिकॉर्ड पे और सूत्र जो बताते हैं कई बार जो कहानी है वो बाद में अलग निकल कर आती है। पर ये बात सच है कि तीस से ज्यादा मामले थे, खासतौर पे करनी सेना से जुड़े हुए थे, कंट्रोवर्सी से जुड़े हुए थे, तो ऐसे कई मामले थे जहां पे पर्सनल रंजिश हो सकती थी, क्योंकि यहाँ पर गैंग वॉर की बात आ रही है, गैंगस्टर की बात आ रही है, तो वहां पे ये देखना होगा कि क्या रोल है और खासतौर पे अभी जो शुरुआती जानकारी है उसमें तो ऐसा ही लग रहा है, लेकिन जैसे शुरू में ये भी बोला गया था कि एक इनमें से जो बदमाश है वो मारा गया है, लेकिन वो बाद में इंटरमीडिएट निकला, तो वो जो चीज है वो एक चीज जो क्लैरिटी है वो इन्वेस्टिगेशन में सामने आएगी। लेकिन ये बात जरूर है कि जो क्रिमिनल्स हैं, जो गैंगस्टर्स हैं, वो एक कदम क्या सौ कदम आगे ही चल रहे हैं। जिस तरह से उनकी प्लानिंग है, प्लॉटिंग है, यानी अगर ये इनपुट पंजाब पुलिस के पास दस महीने पहले थी तो यानी इतना समय लग गया, और खास तौर पे उन्होंने उस टाइम नहीं किया जहां पे सख्ती थी और खास तौर पे जितने पर्सनल बॉडीगार्ड्स हैं उनको दिए गए थे, अलॉट किए गए थे, उन्होंने उस समय किया जब चुनाव बिल्कुल सर पे थे और खास तौर पे जब रिजल्ट आउट हो रहे हैं, पूरा जो कई बार होता है जो वेपन्स हैं वो जमा कर लिए जाते हैं, तो एक प्रोटोकॉल फॉलो होता है खास तौर पे चुनाव के समय। तो उन्होंने उस समय देखा जहां पे जो सिक्योरिटी है वो मिनिमम पर है, और खास तौर पे उस समय जहाँ पे जो इंसान है वो सोच रहा है कि हाँ सब कुछ बिजी चल रहा है, सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। और ये एक मोडस ऑपरेंडा है जो बिल्कुल स्ट्राइक आउट रहता है कि तभी ऐसे लोगों का शिकार होता है, खास तौर पे जो रडार पे होते हैं, जब उन्हें लगता है कि कुछ नहीं होने वाला है, खतरा टल गया है, और जैसे ही वो रिलैक्स होते हैं, अब देखिए अपने घर पे ही आके उन्होंने वो सोफे पे बैठे हुए थे और अचानक से पिस्तौल दागी गई।
चूंकि गोगामेडी की हत्या तो हो चुकी, तो क्या Lawrence bishnoi को फायदा होगा? क्योंकि इस पूरी कहानी में एक और थ्योरी चल रही है। कहा जा रहा है कि sukhdev singh gogamedi दूसरे गैंग के गैंगस्टर्स की मदद करते थे। जब भी किसी गैंग को लगता है कि उनके विरोधी गैंग को कोई सपोर्ट कर रहा है तो ये उसे अपना दुश्मन मान लेते हैं। और क्या sukhdev singh gogamedi भी गैंगस्टर्स की इस अघोषित नियम का ही शिकार बन गए? हत्या का कारण और उसकी प्लानिंग जानने के बाद हम आपको बताते हैं कहानी गैंगस्टर रोहित गोदारा के बॉस की। कैसे कॉलेज का एक स्टूडेंट North India का सबसे बड़ा बदमाश बना, उसकी गुंडागर्दी इतनी कैसे बढ़ गई कि वो देश की सबसे सुरक्षित जेल में बैठकर भी विदेशों में बैठकर अपने दुश्मनों की कनपट्टी पर गोली चलवाता रहता है। हम बात कर रहे हैं Lawrence bishnoi की। शुरू करते हैं उसकी कहानी। पंजाब के फजिल्का का आबोहर, यहाँ पर रहते थे लविंद्र कुमार। वो पंजाब पुलिस में कांस्टेबल थे। साल उन्नीस सौ तिरानवे की फरवरी में उन्हें एक बेटा पैदा हुआ लॉरेंस नाम का। साल उन्नीस सौ सत्तानवे आते आते लविंद्र कुमार ने सर्विस छोड़ दी, खेती बाड़ी वो करने लगे। अपने बेटे लॉरेंस को उन्होंने कक्षा दस तक आबोहर के ही एक कॉन्वेंट में पढ़ाया। आगे की पढ़ाई के लिए वो चंडीगढ़ के डीएवी स्कूल में गया और वहां से बारहवीं उसने पास की। इसके बाद उसने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। पढ़ाई के दौरान ही उसने अपना छात्र संगठन सोपू बनाया, student organisation of Punjab university PU, और उसके बैनर तले स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष पद का चुनाव भी लड़ा। उसके सामने चुनावी मैदान में उदय सह और डग का ग्रुप था, जिससे Lawrence bishnoi चुनाव हार गया। इस हार के बाद चंडीगढ़ के सेक्टर ग्यारह में फरवरी दो हज़ार ग्यारह में एक दिन लॉरेंस और उसके विरोधी गुट का आमना सामना हो गया। इस दौरान लॉरेंस ने उदय सिंह के ग्रुप पर फायरिंग कर दी। खबरें बताती हैं कि इस फायरिंग में लॉरेंस का निजी नुकसान हुआ। इस फायरिंग में लॉरेंस की प्रेमिका मारी गई और प्रेमिका की मौत की दो कहानियां वैसे चलती हैं। पहली कहानी, सामने वाली साइड ने लॉरेंस की प्रेमिका को गोली मार दी। दूसरी कहानी ये कहती है कि सामने वाली साइड ने लॉरेंस की प्रेमिका को जिंदा आग के हवाले कर दिया और इसे हादसे का रूप दे दिया।
अब लॉरेंस को बदला लेना था। ये पहली बार था जब लॉरेंस ने फायरिंग की थी। पुलिस ने जब केस दर्ज किया तो उसमें लॉरेंस का भी नाम था। ये पहला मुकदमा था जो लॉरेंस के नाम पर दर्ज हुआ। पुलिस की गिरफ्त में गया लॉरेंस और जब परीक्षा देने आया तो हाथों में हथकड़ी थी। परीक्षा में जो भी हुआ हो, लॉरेंस ने पढ़ाई छोड़ दी। वो जग्गू भगवानपुरिया के कॉन्वेंट में आया था और इस दलदल में धंसता ही चला गया। लेकिन कहा जाता है कि इस घटना के काफी पहले ही लॉरेंस ने अपराध की दिशा में कदम बढ़ा दिए थे, बस घटनाओं में उसका नाम नहीं आया था। जैसे साल 2006 पंजाब के सुखना में डिम्पी नाम के एक शख्स की हत्या हुई थी। उस वक्त इस केस में रॉकी का नाम आया था। लॉरेंस रॉकी का करीबी था, लेकिन केस में लॉरेंस का नाम नहीं आया। जब 2011 में चंडीगढ़ में फायरिंग हुई और लॉरेंस नामजद हो गया तो उसकी गुंडागर्दी बढ़ गई, उसके नाम एफ I R लिखी जाने लगी, नाम मुकदमे में आना आम हो गया। अब तक उसके नाम पर लगभग 5 दर्जन एफ I R लिखी जा चुकी हैं। अब आते हैं साल 2011 पर। फिरोजपुर में एक फाइनेंसर के साथ लूट हुई जिसमें लॉरेंस का नाम तो सामने आया, लेकिन उस पर केस दर्ज नहीं हो सका। साल 2011 में ही उसने अपने साथी छात्र नेता पर हमला किया तो उस पर हत्या की कोशिश का मामला भी दर्ज हुआ। जेल जाने के बाद वो जमानत पर रिहा हो गया। इसके बाद फिर उसे 0.5 बोर की पिस्टल और कारतूस के साथ गिरफ्तार किया गया। अगस्त 2012 लॉरेंस के खिलाफ सेक्टर 34 थाने में हत्या की कोशिश, दंगा करने और कई धाराओं में केस दर्ज किया गया। लॉरेंस हत्या, लूट और रंगदारी वसूलने जैसे अपराध करता रहा, जेल जाता रहा और जमानत पर रिहा भी होता रहा। और एक बार बस बदला लेने के लिए, लाश गिराने के लिए उसने पुलिस को चकमा दे दिया। 17 जनवरी 2015 पंजाब की खरड़ पुलिस उसे कोर्ट में पेशी के लिए ले जा रही थी तो वो पुलिस को चकमा देकर फरार हुआ। दरअसल उसके मामा के दो बेटों की दिसंबर 2014 में हत्या हो गई थी। यह हत्या गैंगस्टर रमी मशाना और हरियाणा जेल में बंद भटिंडा के हरगोबिंद सिंह ने करवाई थी। लॉरेंस इन दोनों की हत्या करना चाहता था, इसलिए वो जेल से भागा पुलिस की गिरफ्त से। वो खरड़ से दिल्ली होते हुए नेपाल पहुंचा। यहां उसने 60 लाख रुपए के विदेशी हथियार और बुलेट प्रूफ जैकेट खरीदी। अभी वो रम्मी मशाना की तलाश कर रहा था, लेकिन 4 मार्च 2015 को लॉरेंस फजिल्का पुलिस के हत्थे चढ़ गया। गिरफ्तारी हुई तो पुलिस ने राहत की सांस, क्योंकि अगर लॉरेंस बाहर रहता तो गैंगस्टर मशाना और हरगोबिंद सिंह की हत्या कर सकता था। लेकिन लॉरेंस के लिए जेल एक दूसरा घर थी। वो जेल में अपना नेटवर्क बनाने लगा। फरीदकोट जेल में बंद रहने के दौरान वो फोन का इस्तेमाल करने लगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उसके पास करीब 40 सिम कार्ड आ गए, जिसके जरिए वो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में वसूली, रंगदारी और लोगों को जान से मारने की धमकी देने के साथ ही हत्या की सुपारी भी लेने लगा। उसके पास विदेशी सिम कार्ड भी आ गए, जिनके जरिए वो व्हाट्सएप से मैसेज भेजने लगा।
फरीदकोट जेल से ही मार्च 2017 में राजस्थान के जोधपुर के डॉक्टर चांडक और एक ट्रैवलर को मारने के लिए 50 लाख रुपए की उसने सुपारी ली। उसने फोन के जरिए ही डॉक्टर की बीएमडब्ल्यू कार में आग लगवाई। इसके बाद जोधपुर पुलिस 30 अप्रैल 2017 को लॉरेंस को प्रोडक्शन रिमांड पर जोधपुर ले गई। जोधपुर में आने के बाद भी लॉरेंस ने मोबाइल के जरिए वसूली और धमकी का खेल जारी रखा। परेशान जोधपुर प्रशासन ने उसे 23 जून को अजमेर की घूघरा घाटी हाई सिक्योरिटी जेल में ट्रांसफर किया। अजमेर जेल जाने के बाद lawrence bishnoi की मुलाकात वहां आनंद पाल गैंग से हो गई। इसके बाद तो लॉरेंस की ताकत और बढ़ गई। ध्यान रहे कि ये वही आनंद पाल था जो आगे जाकर गोगामेड़ी का करीबी हुआ और लॉरेंस से दुश्मनी भी पाली। अजमेर की जिस जेल की हम बात कर रहे हैं वो राजस्थान में काले पानी की सजा मानी जाती है, जहां पूरे राज्य के कुख्यात अपराधी बंद हैं। अपराधियों के लिए जेल इतनी सख्त मानी जाती है कि कुख्यात आनंद पाल इस जेल से पेशी पर जाने के दौरान ही फरार हुआ था। इसी जेल में राजस्थान के कुख्यात आनंदपाल के गैंग के भी शूटर थे। इस जेल में आने पर लॉरेंस की मुलाकात आनंदपाल के भाई से हुई। आनंदपाल के एनकाउंटर में मारे जाने के बाद आनंदपाल का गुट थोड़ा कमजोर पड़ा। लॉरेंस ने इस गुट को अपनी ताकत दी। जिस अजमेर जेल में जाने से अपराधी खौफ खाते थे, लॉरेंस वहां भी पूरी मौज में रहा। अजमेर जेल में आने के साथ ही उसके पास मोबाइल उपलब्ध हो गया। पुलिस को इस बात का पहले से अंदेशा था, इसलिए उसने लॉरेंस के नंबरों को सर्वेलेंस पर लगाकर रखा था। पुलिस कमिश्नर अशोक राठौड़ के कहने पर अजमेर एसपी ने जेल में दबिश दी और लॉरेंस के पास से 2 सिम कार्ड बरामद किए, लेकिन लॉरेंस के पास फिर सिम कार्ड और मोबाइल पहुंच गए। इस बात की पुष्टि तब हुई जब लॉरेंस ने जेल से ही फोन करके आनंद पाल के सियासी विरोधी रहे सीकर के पूर्व सरपंच सरदार राव की अपने मोहाली के शूटर रविंदर काली को भेजकर 27 अगस्त 2017 को हत्या करवा दी। इतना ही नहीं, जोधपुर में अपनी धाक जमाने के लिए लॉरेंस ने 17 सितंबर को सरेआम अपने शूटर हरेंद्र जाट और रविंद्र काली से जोधपुर के कारोबारी वासुदेव इसरानी की हत्या करवाई। इसके बाद तो आनंदपाल गैंग के लोग भी उसे अपना सरगना मानने लगे। हालांकि पुलिस लॉरेंस के गुर्गों को गिरफ्तार करने में कामयाब रही, लेकिन लॉरेंस ने फिर से नए लोग इकट्ठा कर लिए। जेल से जो भी जमानत पर बाहर जाता वो लॉरेंस का आदमी बनता और उसके लिए ही काम भी करने लगता। लेकिन जो आनंदपाल अब तक लॉरेंस का दोस्त था वो अब दूर जाने लगा। साल 2017 तक वो जेल से बाहर आकर अपने स्तर पर वसूली करने लगा था। वो सुखदेव गोगामेड़ी का करीबी हो गया, राजपूत पॉलिटिक्स में उतर गया। तब साल 2017 में ही राजस्थान पुलिस ने मुठभेड़ में उसे मार गिराया। मुखबिरी में नाम आया lawrence bishnoi का। कहा गया कि आनंदपाल सिंह ने बिश्नोई से दूर जाने की कीमत अपनी जान देकर चुकाई। जेल में बैठकर अपनी आपराधिक सत्ता चला रहा lawrence bishnoi पुराने मामले की सुनवाई के दौरान 5 जनवरी को राजस्थान के जोधपुर में पेशी पर पहुंचा। पेशी से लौटने के दौरान पुलिस की जीप में मीडिया के लोगों ने उससे जुड़े मुकदमों पर सवाल किया। इस दौरान उसने कहा कि उस पर लगे सभी मुकदमे गलत हैं और पुलिस उसे फंसा रही है। इस दौरान लॉरेंस ने कहा कि पुलिस क्या है, जो हाथ आ जाता है उस पर आरोप लगा देती है। आज मुझ पर लगा है, कल कोई और पकड़ा जाएगा तो उस पर आरोप लगा देगी। मैं तो एक स्टूडेंट हूं, मेरा आपराधिक मामलों से कोई लेना देना नहीं है। अपराध क्या होता है ये तो जब सलमान खान को यहीं मारूंगा तब पता चलेगा।
लॉरेंस की भाषा है ये। जब अभिनेता सलमान खान का नाम काले हिरण के मर्डर में आया तो लॉरेंस ने इसका बदला निकालने की सोची, चूंकि बिश्नोई समाज काले हिरण की पूजा करता है तो हत्या होने पर खून के बदले खून का सिद्धांत लगाया गया और धमकी जारी कर दी गई। और सलमान खान को धमकी देने के बाद lawrence bishnoi ki kahani तलाशी जाने लगी तो ये सारा सब सामने आ गया। जब साल 2022 में पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला का मर्डर किया गया तो उनके मर्डर की lawrence bishnoi ने जिम्मेदारी ली। इसके बाद देश में हुए कई हत्याकांडों और हत्या की धमकियों में उसका ही नाम आता रहा। साल 2023 में जब कनाडा में खालिस्तानी समर्थक सुक्खा दूने का मर्डर किया गया तो आरोपी की तलाश हुई और सामने आया लॉरेंस। उसने कहा कि मर्डर मैंने करवाया है और ये सारी हत्याएं तब हो रही थी जब वो दिल्ली में मौजूद तिहाड़ जेल में बंद था। अब पुलिस ने ज्यादा सख्ती दिखाई, लॉरेंस से पूछताछ की, कैसे काम करता था, उसने खुद जवाब दिया। उसने अपना जाल ऐसे फैलाया कि वो जेल के अंदर रहे या बाहर, उसका काम चलता रहता था। वो देश की किसी भी जेल में रहा। उसने उत्तर भारत के कारोबारियों से करोड़ों की वसूली की, कभी राजस्थान के कारोबारियों से, कभी चंडीगढ़ से, कम से कम 10 क्लब मालिकों से, कभी अंबाला के मॉल मालिकों से, कभी शराब कारोबारियों से और कभी दिल्ली और पंजाब के सटोरियों से भी करोड़ों की उगाही की। जेल में लॉरेंस के गुर्गे ऐसे कारोबारियों और धंधेबाजों के नंबर लेकर आते रहते और लॉरेंस के नाम पर जाने वाले एक एक फोन कॉल पर करोड़ों रुपए उसके बताए ठिकाने पर पहुंच जाते। उसने बड़े-बड़े क्राइम सिंडिकेट और गुंडों को अपना गुर्गा बनाए रखा हुआ है। इसमें गोल्डी बराड़, काला राणा, गुरलाल बराड़ और काला जेठड़ा जैसे गैंगस्टर अक्सर ऐसे नंबर्स लॉरेंस को मुहैया करवाते रहते हैं। इनमें गुरलाल बराड़ का कत्ल हो चुका है, लेकिन बाकी गैंगस्टर्स की ओर से यह सिलसिला अब भी जारी है। अब ये कमाई का जरिया हुआ, ये खर्च कहाँ होता है? हथियारों पर। लॉरेंस के गुर्गे और खुद लॉरेंस सालों से अपने गैंग के लिए हथियारों की तस्करी करते रहे हैं। उसने कबूला है कि साल 2018 से 2022 तक उसने यूपी के खुर्जा से अपने करीबी गैंगस्टर रोहित चौधरी के मार्फत आर्म सप्लायर कुर्बान चौधरी और शहजाद से 2 करोड़ के हथियार खरीदे। इनमें नाइन एम एम की पिस्टल भी थी तो ए के फोर्टी सेवन राइफल्स भी। ये हथियार यूज हुए सिद्धू मूसेवाला के मर्डर में। जैसा कि आप जानते ही हैं कि बिश्नोई का करीबी है गोल्डी बराड़, जो कनाडा में बैठकर सारी प्लानिंग और काम करता है। उसने ही मूसेवाला के मर्डर की प्लानिंग कनाडा में बैठे-बैठे की थी। पैसा लगाता है लॉरेंस। अब आप समझिए कि ये दोनों दोस्त काम कैसे करते हैं। मई 2022 में एनआईए ने दोनों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किए, जिनमें उन पर प्रतिबंधित संगठन बब्बर खालसा इंटरनेशनल और अन्य अलगाववादी संगठनों के साथ संबंध रखने का इल्जाम लगाया गया। बताया जाता है कि बिश्नोई के पास लगभग 700 शूटर हैं। शूटर्स को पैसे मिलते हैं, हथियार आते हैं सीमा पार से। बाकी कामों के लिए दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान और पश्चिमी यूपी में बैठे छोटे बड़े गुंडे गैंग बिश्नोई के साथ काम करते हैं। जो साथ काम करते हैं वो साथ रहते हैं, जो साथ काम नहीं करते हैं उनका काम तमाम कर दिया जाता है। ये गैंगस्टर्स की भाषा है। इन सारे गैंग के टॉप लोग फर्जी पासपोर्ट पर विदेश भाग चुके हैं पहले ही। उनके साथ के कुछ लोग अभी भी भारत की जेल में बंद हैं। भारत की जेल इतनी सुरक्षित है कि वो जेल से भी अपना काम कर ले जाते हैं, मतलब गैंगस्टर भी जेल में सुरक्षित ही है।
गैंग्स फलते फूलते रहते हैं, पुलिस कहती रह जाती है कि वो कार्रवाई कर रही है। गैंग की कामयाबी और पुलिस की नाकामी का सिलसिला यूं ही बदस्तूर चलता रहता है। हमने बात की तिहाड़ जेल के पूर्व जेलर सुनील गुप्ता से। सुनिए उन्होंने जेल से चल रहे इस क्राइम सिंडिकेट के बारे में क्या बताया।
और आज की डेट में मेरे ख्याल दिल्ली में करीब करीब 25-30 गैंग तो है, जो पुलिस के रिकॉर्ड में अगर आप देखेंगे 25-30 गैंग है। अब ये गैंगस्टर जो है, क्या है कि सबसे बड़ी ड्यूटी जेल एडमिनिस्ट्रेशन की ये होती है कि जब ये गैंग जेल में आते हैं, इनको अलग-अलग जेलों में रखना। दिल्ली में इस टाइम 16 जेलें हैं, तो इनको अलग-अलग जेल में रखना होता है ताकि एक गैंग का दूसरे अपोजिट गैंग के उसमें ना ना आ जाए। हम कई बार क्या करते हैं कि हम जब देखते हैं कि कोई फ्रेंडली गैंग है उनको तो एक जेल में रख देते हैं, पर जो अपोजिट गैंग वाले होते हैं उनको हम अलग-अलग जेलों में रखते हैं। तो ये सब कुछ होने के बावजूद भी वहां पे क्या होता है कि जब एक गैंग दूसरी गैंग के ऊपर अटैक करता है तो जनरली जो इसकी जो सुरक्षा की व्यवस्था है वो हमने आउटसोर्स की हुई है तमिलनाडु पुलिस को। अच्छा, तमिलनाडु पुलिस वाले जो है जनरली मैंने देखा है वो इतने सॉफ्ट हार्टेड होते हैं, वो जब देखते हैं कि कुछ ये हो रहा है तो उनमें इस टाइप का प्रोफेशनलिज्म नहीं है कि वो कोई अगर एक गैंग का मेंबर दूसरे गैंग को मार रहा है तो उसको वो जो है छुड़वा सके या उन गैंग वालों से लड़ सके। इवन दो इनके पास सब कुछ असला वगैरह इनके पास होता है, एक्सपर्टीज होती है, सब कुछ होती है, पर ये क्योंकि बाहर के लोग हैं, तमिलनाडु के लोग हैं, तो इन दिल्ली वो थोड़े से डरते हैं ये कि दिल्ली वालों के ऊपर ये कुछ तिहाड़ जेल में कुछ करें। इनको ये होता है कि केस अगर बन गया तो फिर दिल्ली में रुका रहना पड़ेगा और सारा इनका सर्विस कैरियर जो है चौपट हो जाएगा। तो इसको आप मोटे उसमें कहेंगे तो नॉन प्रोफेशनलिज्म है। उसकी वजह से क्या होता है कि मैंने देखा है कि जब भी एक गैंग वाला अगर बाहर आ जाता है, अगर वो जेल के अंदर ही law and order problem create कर रहा है, तो वो अनटच रहते हैं, अनस्कैथड रहते हैं, उनके ऊपर कोई एक्शन नहीं होता, क्योंकि उनको ये जो जो रिपल्शन होना चाहिए हमारी उससे, उनको प्रॉपर रिपल्शन होता नहीं है। तो इसी वजह से ये जो है गैंग, गैंग जो है गैंग एक्टिविटीज है, या जेल के अंदर मर्डर है, या जेल के अंदर एस्केप है, या जेल के अंदर एक्सटॉर्शन की एक्टिविटी है, इसी वजह से ये बढ़ रही है।
फिर हमने बात की मशहूर क्राइम पत्रकार शम्स ताहिर खान से। उनके सामने हमने कुछ सवाल रखे, जैसे लॉरेंस उत्तर भारत का सबसे बड़ा अपराधी कैसे बना, Lawrence bishnoi का Godfather kaun hai, बिना किसी की सरपरस्ती के इतना बड़ा सिंडिकेट तो चल नहीं सकता, लॉरेंस जेल में है, वो अपना कारोबार भी जेल से ही चला रहा है। जब एजेंसियों को ये बात अच्छे से पता है तो एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? क्या लॉरेंस की दाऊद या दूसरे बड़े अपराधियों से दोस्ती है? और क्या लॉरेंस भारत की खुफिया एजेंसियों के साथ है? उसकी साठगांठ है क्या कोई? उसने कनाडा में बैठे खालिस्तानियों को मरवाया। एक तबका लॉरेंस को भारत माता का बेटा तक कहने लगा है, तो इन चर्चाओं को हवा कैसे मिलती है? इसमें सच कितना है? आपने सवाल सुनिए, अब सुनिए जवाब।
लॉरेंस ने बड़ा अच्छा एक ऑपरेट करने का जो सिस्टम है, उसने अपने सारे ख़ास गुर्गों को अलग अलग भर्तियाँ करता रहता है, अलग अलग जगहों पे रख रखा है। खुद जेल में है, जेल के अंदर से कमांड देता है और सारे काम हो जाते हैं। कुछ गुर्गे जो जेल के बाहर उसके काम करते करते बड़े हो जाते हैं, फिर जब पुलिस उनके पीछे भागती है तो वो देश आराम से छोड़कर और निकल लेते हैं। दो ही जगह बचता है, एक दुबई या फिर कनाडा। दुबई से ये है कि हम चूँकि हमारी ट्रीटी है पकड़ कर ला सकते हैं। कनाडा जो है बड़ा सेफ प्लेस है, चाहे वो गोल्डी बराड़ हो या अभी जो सुखदेव सिंह मामले में जिसने जिम्मेदारी ली है रोहित गोदारा, गोदारा भी जो है इस वक्त 2022 में फेक पासपोर्ट पर निकल गया, उसके बारे में भी ये है कि वो कनाडा में है। तो एक गैंग या गैंग का लीडर अगर जेल के अंदर है और जेल के अंदर से ऑपरेट कर रहा है तो ये अपने आप में इसलिए भी बड़ा हो जाता है और सवाल भी उठता है, मतलब मजाक बनकर रह जाता है कि आप किसी क्रिमिनल को पकड़ोगे तो जेल भेजोगे, वो तो जेल में बैठा हुआ और सब कुछ कर रहा है और ये सारे पुलिस, सारे कानून व्यवस्था, जुडिशरी सबको पता है, तो आप फिर क्या करोगे? उसको पकड़ के जेल ही तो लाओगे, जेल में तो सारा कुछ कर रहा है। तो यहाँ पे बेबसी, मायूसी, लाचारी यही सब दिखाई देती है। और इसकी वजह ये है जो हमारा जेल सिस्टम जो करप्ट है, अगर सिर्फ फ़ोन या कम्युनिकेशन तोड़ दें क्रिमिनल और बाहर बैठी हुई दुनिया से, तो आधा मसला तो यूँ ही हल हो जाएगा। लेकिन अफसोस ऐसा होता नहीं है। जब छोटा राजन था और दाऊद गैंग फिर अलगाव हुआ, 93 ब्लास्ट हुआ, तो उसके बाद पहली बार अंडरवर्ल्ड में दो खेमा बटा, एक हुआ राष्ट्रवादी डॉन और एक हुआ था एंटी नेशनल डॉन। तो वो मिला एक तरह से छोटा राजन को कि नहीं नहीं यार ये तो देश के लिए काम कर रहा है, क्योंकि दाऊद के बारे में इनपुट दे रहा है एजेंसियाँ, और हमारी एजेंसियाँ ऐसा नहीं है क्रिमिनल का यूज़ करती हैं, ये कोई वैसा छुपी हुई बात नहीं, ओपन सीक्रेट है। तो जब जब ज़रूरत होती है ऐसे लोगों की मदद ली जाती है, क्योंकि जब भी कोई बड़ा ऑपरेशन होता है तो ऐसे ऑपरेशन में हम लोग सोचते हैं कि जाकर जैसे देश के बाहर भी हो रहा है, तो अब हमारी एजेंसियों के पास इतने मैन पावर या इस तरह के शूटर और वो नहीं होते, लेकिन इन जैसे गैंगस्टर जो बंद हैं, इनके बहुत सारे हर देश में हैं, तो इनका यूज़ इनको यहाँ कुछ फ़ायदा पहुँचाने के नाम पर इनको अपने साथ मिला जाता है, फिर बाकी का काम हो जाता है। तो एक तो ये चीज़ आ गई है, राष्ट्र विरोधी और राष्ट्रवादी डॉन, ये शुरू हो गया। दूसरा, इस पे कहीं ना कहीं मीडिया की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और मीडिया भी इसके लिए दोषी है कि हम किस तरीके से ऐसे लोगों को ग्लोरीफाई करते हैं। मैं जानता हूँ मुझे बहुत सारे ऐसे लोग हैं, चूँकि मैं क्राइम जर्नलिस्ट हूँ, कहते हैं कि यार एक बार Lawrence bishnoi से आमने सामने मिला दो, बड़ा हैंडसम लगता है, बड़ा अच्छा है, मतलब हीरो टाइप है। तो जब मैं ये सुनता हूँ तो मैं फिर बड़ा अजीब भी लगता है कि पता है कि इसके ऊपर कितने कत्ल हैं, कितना बड़ा क्रिमिनल है, लेकिन फ़ैन है लोग, जो आपने कहा बिल्कुल सही है कि ऐसे लोगों को फॉलो किया जाता है। सोशल मीडिया तो है ही, उस पर तो कोई लगाम नहीं है, लेकिन मीडिया पे कम से कम लगाम है। मीडिया की जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे लोगों को हम हीरो के तौर पर पेश ना करें। लेकिन लॉरेंस का अभी तक तो कोई गॉडफादर नहीं है, क्योंकि लॉरेंस थोड़ा सा दूसरे तरीके का गैंगस्टर है। उसने आज तक कभी भी ये नहीं कहा कि मैं उसको फॉलो करता हूँ, उसको फॉलो करता हूँ, उसको फॉलो करता हूँ। वो खुद को फॉलो करता है और बाकी लोग उसको फॉलो करते हैं।
सर, एक आखिरी
गैंगस्टर है ना हमारे यहाँ, वो भी बड़े होशियार और चालाक हो गए हैं। वो देश और जनता का मूड को भांपते हैं अच्छी तरीके से, जैसे पॉलिटिशियन भांपते हैं। उन्हें पता है कि अपने जुर्म पर पर्दा कैसे डालना है। जब पंजाब में पाकिस्तान के बॉर्डर के थ्रू हथियार और बाकी चीज़ें आ रही थीं, टेररिस्ट आ रहे थे, उस वक्त Lawrence bishnoi ने कहा था कि हम पाकिस्तान और पाकिस्तान से आने वाले इन सारे चीज़ें, ये सब हमारे दुश्मन हैं और हम इन्हें रोकेंगे, जो भी होगा करेंगे, क्योंकि भारत माता और सारी बातें उसने वो कही जो एक मतलब कोई भी एक सच्चा हिंदुस्तानी कहता है। तो इससे क्या होता है, मैसेज जाता है कि नहीं, नहीं यार, ये बंदा तो बिल्कुल अपना देश के लिए इतना प्यार करता है, और हम उसी में खो कर रह जाते हैं, उलझ कर रह जाते हैं। जबकि गहराई में अगर जाएं तो तुम जब देश से प्यार करते हो तो फिर उन्हीं देश में रहने वाले बेकसूर बेगुनाह लोगों को क्यों मार रहे हो? वो भी तो भारतीय हैं, वो भी तो हिंदुस्तानी हैं, लेकिन हम उतनी गहराई में नहीं जाते। इसकी वजह ये है कि इस वक्त जो पूरा मूड और माहौल है वो ऐसे ही है कि या तो फिर तुम राष्ट्रभक्त हो या फिर राष्ट्र विरोधी है। तो उसने भी ये जुमला पकड़ रखा है और उसे पता है कि कैसे सेंटिमेंट्स के साथ खेला जाना है, और यही वजह है कि फिर वो आराम से जेल में, मतलब अगर जो जानते हैं करीब से, Lawrence bishnoi जब जेल से निकलता है या कभी कहीं पूछताछ होती है, अगर आप उसको देख लेंगे तो लगेगा कि नहीं ये इतना बड़ा ये कोई क्रिमिनल या गैंगस्टर है, जो उसकी खातिर होती है, जो उसका आओ भगत होता है, क्या बोलूँ।
सवाल यह भी है कि लॉरेंस पर राजस्थान में कितनी कार्रवाई हुई है। ऐसे अपराधियों से निपटने के लिए इस साल जुलाई में गहलोत सरकार विधानसभा में राजस्थान संगठित अपराध नियंत्रण विधेयक यानी Rajasthan control of organised crime act RACOCA लेकर आई। राकोका के प्रावधानों के मुताबिक गैंग बनाकर अपराध करने वालों की प्रॉपर्टी जब्त होगी। इसे सरकार अपने कब्जे में लेगी। गैंगस्टर्स की प्रॉपर्टी या पैसा अपने कब्जे में रखने वालों पर भी कार्रवाई होगी, उनको भी सजा होगी। गिरोह बनाकर फिरौती वसूलने और पैसों के लिए धमकाने वालों को राकोका के दायरे में लिया जाएगा। इस बिल के आने के बाद राजस्थान में बड़े गैंगस्टर्स पर क्या कार्रवाई हुई, सुने जानकारों को।
राकोका की जो आप बात कर रहे हैं उसमें एक बड़ा पेच ये फंसा हुआ है कि फिलहाल वह पारित होना बाकी है, उसे इंट्रोड्यूस तो किया गया था, लेकिन हाँ पुलिस ने ऐसा कई मामले हैं, फिर चित्तौड़गढ़ के अंदर हो जहां ड्रग्स माफिया की प्रॉपर्टी जब्त करी, बुलडोजर चलाए, पेपर माफिया की प्रॉपर्टी जब्त करी, बुलडोजर चलाए। लेकिन देखिए जब तक जो एक सटीक इंटेलिजेंस नहीं होगी, इनका चिन्हित नहीं किया जाएगा। एक्ट है, एक्ट के जो प्रावधान है उसमें बाद में कठोर कार्रवाई हो सकती है, लेकिन क्राइम होने से रोकने के लिए पुलिस को इंटेलिजेंस गैदर करना होगा। रोहित राठौड़ पेरोल पे था, उसका पुलिस को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि वो ये काम कर लेगा, वह रेकी कर रहे थे बार बार। नवीन शेखावत जो है को उन्होंने फंसाया रोहित राठौड़ ने और नितिन फौजी ने। नितिन फौजी बताया जाता है सूत्रों के द्वारा कि वह फौज से जुड़ा हुआ है, फौज में काम कर रहा है। तो इन दोनों ने बहुत शातिर तरीके से जो है वो रेकी करी। तो बड़ा सवाल ये कि जब ये लोग रेकी कर रहे थे, रोहित राठौड़ जो कि ऑलरेडी एक आरोपी है, वहां पे सीसीटीवी अरेंजमेंट्स कैसे थे, कैसे पुलिस का इंटेलिजेंस फेलियर हुआ। एक्ट मजबूत है, बहुत मजबूत है, जैसे ये पास होगा। आ, लेकिन इससे पहले भी कई अपने लेवल पर अलग अलग प्रावधानों का प्रयोग कर कर बुलडोजर चलाया गया है, लेकिन ये इतना इफेक्टिव नहीं होंगे, ये बाद में हो सकते हैं कार्रवाई का एक हिस्सा बने, लेकिन जब तक आरोपियों को चिन्हित ना किया जाए, इनकी अवैध गतिविधियां जैसे आर्म्स है, प्रॉपर्टीज पे कब्जे है, ड्रग्स है, इस पूरे रैकेट के एक एक लोगों को आइडेंटिफाई नहीं किया जाए, तब तक ये एक्ट भी बहुत ज्यादा कारगर साबित होते हुए नजर नहीं जाएगा। ये कारगर तब होगा जब आरोपी पकड़ जाए, पकड़ में आ जाए, उसके बाद में पुलिस कार्रवाई करे और प्रॉपर्टी अटैच करे ताकि एक स्ट्रांग मैसेज जाए। लेकिन सबसे पहली कड़ी होती है आरोपियों को का चयन करना, क्या वो किस अपराध में संलिप्त है वो उसका चयन करना, फिर बाद में उनको सलाखों के पीछे डालना।
उम्मीद है कि जेल प्रशासन और तमाम एजेंसियों की नींद जल्दी खुले और लॉरेंस और तमाम गुंडों को उचित सजा दी जाए ताकि समाज एक खुली जगह बन सके। आज की The Lallantop Show में इतना ही। अपना और अपना का ख्याल रखिए। शुक्रिया। शुभ रात्रि।